इसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे adenomyosis को। Adenomyosis में एक्चुअली होता क्या है कि जो endometrium है, ये याद रखें कि जो हमारे पास यूट्रस है ना, उसकी थ्री लेयर्स होती हैं। ये इन केस अगर हमारे पास यूट्रस है तो इसकी थ्री लेयर्स होती है। ये इंटरनल लेयर है, ये endometrium है, इसके बाहर जो थिक लेयर होती है, ठीक है, वो myometrium होती है जो कि स्मूथ मसल लेयर है, ठीक है, और इसके गिर्द बिल्कुल थिन लेयर होती है जो कि एडवेंटिशिया होती है, जिसे या सेरोजा भी कहते हैं, ठीक है। तो ये थ्री लेयर्स है। अब ये जो endometrium लेयर है ड्यूरिंग मेंसेस, ये एंडोमेट्रियल लेयर ही जो है ना, यही ग्रो करती है और यही शेड होती है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है। तो अब जो एंडोमेट्रियल ग्लैंड्स है ना, अगर ये ग्रो कर जाए myometrium में, इस जगह ग्रो कर जाए, तो ये adenomyosis में एक्चुअली होता है ये है कि जो एंडोमेट्रियल एपिथेलियल सेल्स है ना, ये ग्रो, ये myometrium में अब नॉर्मली ग्लो ग्रो कर जाते हैं। यहाँ जो इसकी जो बेजल लेयर है ना एंडोमी endometrium की, ये इस तरफ को ग्रो कर जाए myometrium में, तो उससे adenomyosis हो जाए। Extension extension of endometrial tissues जो कि ग्लैंडुलर टिश्यूज हैं इनटू the uterine myometrium जो कि स्मूथ मसल्स हैं, उसकी वजह से क्या होगा कि जिस तरह endometrium में साइक्लिक चेंजेस आती हैं, उस तरह उन सेल्स में भी साइक्लिक चेंजेस आएगी और ब्लीडिंग होगी। लेकिन वो ब्लीडिंग जो है वो वजाइना के थ्रू बाहर नहीं जाएगी, बल्कि वो इसके अंदर ही परसिस्ट करेगी, तो इस वजह से जो है साइक्लिक पेन होगी। अब क्या होगा, cause by the hyperplasia, reason क्या है इसकी, hyperplasia of the basal layer of the endometrium, या ये हो सकता है या यहाँ से वैसे सेल एबनॉर्मली ट्रोमा की वजह से चले जाएं। तो इसकी प्रेजेंटेशन या clinical presentation क्या होती है, dysmenorrhea होगा, पेनफुल मेंसेस होंगे। उसकी रीज़न मैंने बता दी कि जब मेंसेस होंगे तो इसमें जो गए हुए एंडोमेट्रियल सेल्स उसमें भी साइक्लिक चेंजेस आएंगी, तो इसमें ब्लीडिंग और हेमरेज होगा, जिसकी वजह से पेन हो रही होती है। एबनॉर्मल यूट्राइन ब्लीडिंग होगी, ठीक है, और हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होगी। एक तो ये है कि जब एंडो myometrium के अंदर डिफरेंट ये चले जाएंगे हमारे पास ग्लैंड्स, तो जो एंडोमेट्रियल myometrium है ना, इसका काफ़ी साइज इनलार्ज कर जाता है रिकरेंट जो डैमेज होने की वजह से और ब्लड अकुमुलेट होने की वजह से myometrium में इसका साइज यूनिफॉर्मली इंक्रीज कर जाता है। जब ओवरऑल साइज इंक्रीज कर जाएगा तो सरफेस एरिया भी इंक्रीज कर जाएगा, जिसकी वजह से ब्लीडिंग ज़्यादा होगी। तो यूनिफॉर्मली अब इसमें जब हम एग्जामिनेशन करेंगे, इसमें clinical presentation आ गई dysmenorrhea, एबनॉर्मल यूट्राइन ब्लीडिंग या हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग। और एग्जामिनेशन पे हमें क्या मिलेगा, इनलार्ज यूट्रस होगी, और ये इनलार्ज यूट्रस यूनिफॉर्मली इनलार्ज होगी। और दूसरी तरफ जो है ना लियोमायोमा जो कि जिसे फाइब्रॉइड कहते हैं, जो कि ये मायोमीट्रियल सेल के बिनाइन ट्यूमर है, उस केस में जो होगी ना यूट्रस वो अब इररेगुलर होगी, ठीक है, इनरेगुलरली इनलार्ज होगी, लेकिन इसमें यूनिफॉर्मली इनलार्ज होगी। ये इन दोनों में डिफरेंस है। इसके अलावा यूट्रस सॉफ्ट होगी, ग्लोबुलर स्ट्रक्चर हो, ठीक है, और यूनिफॉर्मली इनलार्ज सॉफ्ट और ग्लोबुलर स्ट्रक्चर होगी। ये इसकी एग्जामिनेशन पे फाइंडिंग आएगी। अब इसकी इसके अलावा मैं नेक्स्ट आपको डायग्राम में दिखाता हूँ कि इसमें पिक्चर्स में हमें नज़र किस तरह आ रही है ये। तो अब ये नॉर ऊपर जो दिखाई गई है डायग्राम, ये नॉर्मल यूट्रस है, ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग है सबसे इनर लाइनिंग, और उसके बाद myometrium और सबसे एक्सटर्नल जो होगी वो सिरोजा होगी या एडवेंटिशिया। अब इसमें अब इसमें क्या हुआ है कि ये देख रहे हैं जब मल्टीपल साइट्स पे जो है ना एंडोमेट्रियल ग्लैंड जो है वो चले गए हैं उसके अंदर myometrium के अंदर। अब यहाँ क्या होगा कि ये जैसे मेंसेस के साथ जिस तरह endometrium ग्रो करती है ये ग्रो करेंगे और फिर शेड होंगे, लेकिन जब शेड होंगे तो ये ब्लीडिंग यहाँ से बाहर तो आनी नहीं है, तो इसके अंदर अकुमुलेट होना शुरू हो जाएगी। तो इस वजह से endometrial glands in the myometrium, तो ये ये जब इधर नेक्रोसिस होगी, ठीक है, हेमरेज की वजह से, तो वो फिर इसकी वजह से वो पेनफुल होंगे। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है adenomyosis का? इसका ट्रीटमेंट एक तो ये है कि हम गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन एगोनिस्ट दे दें हम। अब उन एगोनिस्ट की ये कंटिन्यूस एगोनिस्ट हम देंगे, जब कंटिन्यूस एगोनिस्ट देंगे तो उसकी वजह से क्या होगा कि एल एस एफ एस एच और एल एच दोनों का लेवल डिक्रीज कर जाएगा और अल्टीमेटली एंड्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो है दोनों का लेवल डिक्रीज कर जाएगा। उसकी वजह से endometrium ना ग्रो करेगी और ना शेड करेगी, जिसकी वजह से ओवरऑल जो है ना साइकिल रुक जाएगा, तो उसकी वजह से फिर वो ब्लीडिंग नहीं होगी। दूसरा जी ये है कि जिन जिन फीमेल्स में फिर मतलब उनके उन्होंने जितनी बच्चे पैदा करने थे उन्होंने कर लिए और अब वो फर्दर जो है ना वो डिलीवरी प्रेगनेंसी नहीं चाहते, तो उसमें हम फर्टिल हिस्ट्रेक्टमी कर सकते हैं। लेकिन जो अडल्ट है और वो जो डिलीवरी नेक्स्ट चाहती हैं फ्यूचर में प्रेगनेंसी चाहती हैं, तो उसमें हम हिस्ट्रेक्टमी नहीं कर सकते, इस वजह से उसमें हमने दूसरे ट्रीटमेंट देने हैं। और जिन्होंने अपनी फैमिली कंप्लीट कर लिया है उस केस में हम हिस्ट्रेक्टमी कर देंगे। और या फिर एक्सीजन ऑफ ऑर्गेनाइज्ड एडिनोमायोमा, अगर सिंगल जगह पे हो, सिंगल myometrium में एक सिंगल जगह पे हो, तो उसको हम वैसे भी रिमूव कर सकते हैं। तो इसके बाद अब हम इसका ना एक सिनेरियो देख लेते हैं कि इंटरनेशनल एग्जाम में किस तरह ये आ सकता है। तो ये पेशेंट है जी, 42 ईयर ओल्ड फीमेल है, हमारे पास ग्रेविडा टू पैरा टू, ग्रेविडा मतलब दो बार उसने जस्ट दो बार कंसेप्शन हुई है और पैरा टू दो, दो बार ही डिलीवरी हुई है। Comes to the office for the evaluation of pelvic pain. जी मैं एक तो हमारे पास बात आ गई पेल्विक पेन की।
तो एक बात हमारे पास आ गई कि पेल्विक पेन होगी उस केस में, और इसके अलावा क्या चीज़ें होंगी जी, मेंसेस आर पेनफुल जिसे dysmenorrhea कहते हैं, एंड हैवी ब्लीडिंग, ठीक है, पहले हमने बात कर ली कि उसकी प्रेजेंटेशन में हैवी ब्लीडिंग होगी। That requires her to change her tampon every hour during the first two days. She did not have painful menstrual period until a few years ago. The pa-, the pelvic pain used to subside after menses but has become constant over the past few months and is unrelieved by ibuprofen. अब अगर प्राइमरी dysmenorrhea होता है तो उसमें क्या होना था कि एनसेड आइबुप्रोफेन जो एनसेड है इसकी वजह से पेन रिलीफ हो जानी थी, लेकिन इस केस में नहीं होती। Her menstrual cycles are regular, uh, occur every 28 to 30 days and last 4 days. She had had no dysuria, urine frequency or constipation, मतलब उसमें यूटीआई के कोई भी साइन नहीं है। The patient had a tubal ligation after her last delivery. She has not had cer-, cervical cancer screening within the past 5 months and is not sexually active. Temperature is this one, blood pressure is this one, normal है blood pressure, temperature और pulse rate तीनों normal है। Examination shows boggy uterus, मतलब soft uterus है, enlarged uterus है। Tender to palpation, ठीक है कि उसको हम पल्पेट करेंगे एग्जामिनेशन में तो उसमें पेन होगी। What is which of the following additional finding is most likely present in this patient? तो इस पेशेंट में और ये फाइंडिंग होगी कि अल्ट्रासाउंड अगर हम करेंगे तो उसमें जो एंडोमेट्रियल ग्लैंड है वो myometrium में प्रेजेंट हो गए, और ये सारा इस तरह का सिनेरियो आएगा adenomyosis का।